नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो पीएम मोदी का France का दौरा अभी शुरू नहीं हुआ है, लेकिन उसके पहले ही एक बहुत ही मेजर डेवलपमेंट सामने आ रही है और ये डेवलपमेंट हमारे रक्षा मंत्रालय के द्वारा दी गई है कि उन्होंने हमारे नौसेना यानी कि हमारी नेवल फोर्सेस के लिए already 26 fighter jets from France को परचेस करने का फैसला ले लिया है। साथ ही में इसमें तीन नेवल अटैक सबमरीन्स को भी हम लोग France से ही खरीदने वाले हैं। आप लोग यहां पे देख पाएंगे डेवलपमेंट जो है ये कल ही सामने आई है। Indian Navy to get 26 Rafale marine fighters and 3 attack submarines from France. और वैसे तो ये चीज अभी तक कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन कुछ कुछ सोर्सेज के अनुसार बताया जा रहा है कि दोनों ही deals का जो कलेक्टिव कॉस्ट होने वाला है that is approximately going to be 90,000 crore. जी हां, ये एक मेगा डील होने वाली है जो कि इंडिया और France के बीच में साइन करी जाने वाली है। तो बात करेंगे इस पूरी डील के बारे में, बात करेंगे Rafale marine fighters and attack submarines के बारे में और इसके साथ संबंधित जो चाइना एंगल है उसको भी यहां पे चर्चा में लाया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को पाना चाहते हैं, इस टेलीग्राम चैनल को डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए। यहां पर आपको और भी कई सारी जानकारी UPSC एग्जाम से संबंधित अवेलेबल करवाई जाती है। इसके साथ ही में दोस्तों आपके लिए उड़ान बैच को लाया जा रहा है जो कि 17 जुलाई से शुरू होने वाला है और इस बैच में हम लोग आपके लिए संपूर्ण UPSC सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी प्रीलिम्स और मेंस की करवाने वाले हैं। मेंस और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जाएगी। आंसर राइटिंग और नोट्स मेकिंग की क्लासेस भी सेपरेटली कंडक्ट करवाई जाने वाली हैं। इसमें एनरोल करने का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है और ये इंडिया का सबसे अफोर्डेबल और कॉम्प्रिहेंसिव बैच है जो केवल आठ हजार रुपए में आपको CSAT plus complete GS available करवा रहा है। एनरोल करते टाइम अगर आप डिस्काउंट्स चाहते हैं तो please do not forget to use the coupon code ANIUPSC, तभी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट्स मिल पाएंगे। ऑल्सो दोस्तों हमने उड़ान बैच के साथ ज्योग्राफी ऑप्शनल के बैच को भी अनाउंस किया है। आप चाहें तो उसमें जाकर के भी एनरोलमेंट ले सकते हैं, वो भी केवल और केवल पंद्रह हजार रुपए में आपको ये दोनों बैचेस अवेलेबल हो जाएंगे। ज्योग्राफी ऑप्शनल का जो बैच है वो एक अगस्त से शुरू होने वाला है, चाहें तो उसमें जाकर के भी आप लोग एनरोलमेंट ले सकते हैं। कलेक्टिवली ये बैचेस आपको केवल पंद्रह हजार में अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। ऑल राइट, सो सबसे पहले तो कहा जा रहा है कि दोनों ही जो एक्विजिशंस हैं ये Indian Navy के लिए एक फोर्स मल्टीप्लायर की तरह काम करने वाली हैं और ये Indian Navy का जो आर्सेनल है उसको और भी ज्यादा सॉलिड, उसको और भी ज्यादा तगड़ा बना देंगी। दोनों जो एक्विजिशंस हैं इसमें नंबर वन पे आती है the deal for acquisition of 26 Rafale marine fighters for the INS Vikrant aircraft carrier and second जो डील है that is the order for building three more Scorpene class submarines at the MDL through the Make in India route. यानी कि जो सबमरीन्स हम लोग लेने की बात कर रहे हैं उनको मेक इन इंडिया रूट के माध्यम से भारत में ही आकर के मैन्युफैक्चर किया जाने वाला है। और इस चीज को लेकर बल्कि जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसने डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने एक मीटिंग को भी कन्वीन किया है जो कि 13 जुलाई को होने वाली है for granting the acceptance of necessity to Indian navy इन दोनों ही deals के लिए। हालांकि ऑब्वियसली इसको लेकर जो फॉर्मल साइनिंग है वो तभी होगी जब पीएम मोदी France के दौरे पर पहुंचेंगे। Talking about the deal number one, तो बात करते हैं मरीन रफाल्स के बारे में। दोस्तों जो मरीन रफाल्स हैं इनको स्पेसिफिकली इंडिया के लिए कस्टमाइज किया जाएगा। ऑल्दो ये वाले जो मरीन रफाल्स हैं France की नेवी भी इस्तेमाल करती है, उनके जो समुद्री युद्धपोत हैं उनके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इंडिया के लिए ये वाले जो मरीन रफाल्स हैं इनको कस्टमाइज किया जाएगा। जो वैसे मरीन रफाल्स बनकर आते हैं ये ट्विन सीटर वर्जन्स होते हैं, लेकिन इंडिया जो कि 26 फाइटर्स को लेने वाली है they will they are going to be single seater versions, जिसमें कि ऑलरेडी बल्कि जो Indian Navy पायलट्स हैं उनकी ट्रेनिंग जो है वो France में चल रही है और कुछ कुछ जो उनकी ट्रेनिंग है वो गोवा में भी सिमुलेटर्स के ऊपर चलाई जा रही है। इसमें बल्कि ये भी सामने आया है कि इसमें जो एक स्क्वाड्रन है ins vikrant के ऊपर रहेगा 18 फाइटर एयरक्राफ्ट्स का, और जो रिमेनिंग 8 हैं उनको गोवा में रखा जाएगा एज रिजर्व्स फॉर रोटेशन। ये भी अभी तक फाइनल नहीं हुआ है कि क्या हम लोग 26 के 26 सिंगल सीटर लेने वाले हैं या फिर हम लोग शायद कुछ इसमें डबल सीटर वर्जन्स को भी लेने वाले हैं, ये भी अभी तक प्रॉपरली रिपोर्ट सामने नहीं आई है। लेकिन ये चीज तय है कि ये जो हम लोग प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं this is going to be for the one and only INS Vikrant aircraft carrier. ये वही वाला युद्धपोत है जो कि हमने पिछले साल जिसकी कमीशनिंग हुई थी 2022 में, जिसको कि IAC one indigenous aircraft carrier one भी कहा जाता है, जिसको कि इंडिया ने प्राउडली इंडिजिनसली बनाया है। It has been built by the Cochin Shipyard Limited, और इसी ins vikrant के ऊपर अब हम लोग मरीन रफाल्स का इस्तेमाल करने वाले हैं। अगर मरीन रफाल की तुलना करें जो भारत के पास ऑलरेडी रफाल अवेलेबल है जो कि हमारी वायुसेना ऑपरेट करती है, तो मरीन रफाल उसके तुलना में काफी अलग है। नंबर वन, ऑब्वियसली ये अलग इसलिए है because ये एयरक्राफ्ट कैरियर्स के ऊपर से ऑपरेट करता है और ये स्लाइटली हेवियर भी है because इसमें कई सारी मॉडिफिकेशंस भी करी जाती हैं। बिकॉज जब आप एक एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से किसी भी लड़ाकू विमान को ऑपरेट करते हैं तो उसके पीछे एक तो टेल हुक लग जाती है और साथ में उसका जो अंडर कैरिएज होता है वो भी काफी ज्यादा रीइंफोर्स किया जाता है, सो दैट अगर उसको एकदम से झटके से कभी लैंडिंग करनी है सो उस केस में उसका जो अंडर कैरिएज है वो डिस्ट्रॉय ना हो। तो बिकॉज ऑफ दैट जो मरीन रफाल है एग्जिस्टिंग रफाल से थोड़ा सा हैवी, थोड़ा सा और ज्यादा अलग हमें देखने को मिलने वाला है। ये यूएसए के लिए बहुत बड़ा झटका है बिकॉज असल में यूएसए की भी जानी मानी कंपनी बोइंग भारत को काफी लंबे अरसे से कन्विंस करने का प्रयास कर रही थी कि आप लोग ins vikrant के लिए जो जाने माने सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्ट्स हैं उनका इस्तेमाल कीजिए, बिकॉज हमारी भी जो यूएस नेवी है वो इन्हीं का इस्तेमाल करती है। लेकिन अब ये पिक्चर क्लियर हो चुकी है कि इंडिया के द्वारा सुपर हॉर्नेट्स का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि हम लोग मरीन रफाल्स का इस्तेमाल करने वाले हैं। सेकेंड चीज जो कि यहाँ पे देखने को मिली है that is the repeat order जो कि इंडिया के द्वारा सामने रखा गया है विद रिस्पेक्ट टू तीन हम लोग नई Scorpene class submarines को लेने वाले हैं, लेकिन उसमें भी मॉडिफिकेशन क्या होगी that they will be fitted with the air independent propulsion, यानी कि उसमें सबसे एडवांस्ड एआईपी सिस्टम होने वाला है। एआईपी सिस्टम की खास बात क्या होती है कि अगर एआईपी सिस्टम होता है तो उस केस में जो आपकी submarine है उसको बार-बार सतह पे नहीं आना पड़ता, उसको बार-बार बाहर नहीं आना पड़ता, वो लंबे अरसे तक पानी के अंदर सबमर्ज रह सकती है। तो अगर आपको कोई स्टेल्थ ऑपरेशंस करने हैं, अगर आपको कोई स्पाई ऑपरेशंस करने हैं, तो उस केस में ये वाली जो एआईपी वाली, अ, सबमरीन्स होती हैं ये काफी ज्यादा काम आती हैं। तो ये वाली जो नई सबमरीन्स बनाई जाएंगी ये कलवारी सबमरीन्स के ही बेसिस पे बनाई जाएंगी, लेकिन इनको एआईपी सिस्टम के साथ इंडक्ट किया जाएगा। कलवारी क्लास ऑफ सबमरीन्स वही वाली सबमरीन्स हैं जो कि Indian Navy ने प्रोजेक्ट 75 के तहत 6 Scorpene क्लास अटैक सबमरीन्स को तैयार किया था, जिसमें दोस्तों हमारी पहली submarine ins Kalvari 2017 में कमीशन हुई थी, दूसरी खंदेरी 19 में कमीशन हुई, तीसरी करांज 21 में कमीशन हुई थी, जो चौथी वेला है ये भी 21 में कमीशन हुई थी, जो पांचवी जिसका नाम वागीर है ये दिसंबर 2022 में डिलीवर करी गई थी नेवी को, और जो छठी एंड द लास्ट वन है जो कि प्रोजेक्ट 75 में आती है Vagsheer, that is expected to be delivered to the navy by end of 2023। तो इसी कलवारी क्लास ऑफ सबमरीन्स में तीन और सबमरीन्स को ऐड किया जाएगा with this deal from France, जिसकी मैन्युफैक्चरिंग अगेन प्राउडली इंडिया के मैजागांव डॉक लिमिटेड यानी कि एमडीएल में ही हमें देखने को मिलने वाली है। नाउ ये ओवरऑल जो इतनी बड़ी कोलैबोरेशन हमें देखने को मिल रही है दैट इज क्लियरली बिकॉज ये दोनों देश चाइना को ध्यान में रख रहे हैं, ये दोनों देश इंडो पैसिफिक को ध्यान में रख रहे हैं, एंड जो एजेंडा है वो यहां पर यही है कि इंडो पैसिफिक में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को मेंटेन किया जाए, जो यहां पे सी लेन्स ऑफ कम्युनिकेशन है उसके ऊपर कंप्लीटली फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को मेंटेन किया जाए, चाइना का वहां पर जो इंटरफेरेंस है उसको हटाया जाए, और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इंडिया और France ये वाली बड़ी-बड़ी deals को यहाँ पे साइन कर रहे हैं। दोस्तों आपकी इस पे क्या राय है मुझे डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले एक बार फिर से बताना चाहूंगा कि दोस्तों अगर आपने हमारे बोध बैच को चेकआउट नहीं किया है प्लीज चेकआउट कीजिए। ये जो है 15 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है, इसमें भी आपको सारी की सारी क्लासेस हिंदी माध्यम में अवेलेबल करवाई जाएंगी and you can enroll in this using the coupon code ANIUPSC। इसका भी जो प्राइस है that is only and only 8000 rupees. Separately geography optional के बैच में जाकर के भी आप लोग एनरोलमेंट ले सकते हैं जो कि 1 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। Thank you so much for listening, stay tuned and.